सलमान जी ये तो हमें कुछ बोलने नहीं दे रहे।
जी प्रफुल्ल जी। आकंठ राजनीति में डूबे कुछ नेताओं ने इसमें भी अपनी रोटी सेकने का सामान इकट्ठा कर लिया है। लेमन न्यूज में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ सैयद सलमान और आप देख रहे हैं MUDDE KI BAAT। MUDDE KI BAAT में आज हम बात करेंगे नैतिकता के पेंच की। यूँ तो आजकल राजनीति में नैतिकता की बात करना अपने आप में एक टेढ़ी खीर हो गया है। नैतिकता राजनीति के लिए कुछ अछूत सी हो गई है। आज के दौर में अगर देखा जाए, किसी भी राजनीतिक दल से, उनके नेताओं से, उनके कार्यकर्ताओं से नैतिकता की बातें करना, कभी नैतिकता गहना हुआ करती थी राजनेताओं का, लेकिन आज नैतिकता इतिहास की चीज हो गई है। कहते हैं कुछ लोग अब भी इस नैतिकता के पाठ को याद रखे हुए हैं। पिछले दिनों जिस तरह की आ, मोदी लहर चली, कांग्रेस और उसके सहयोगी दलों के खिलाफ जिस तरह की भूमिका रही, उसके बाद माना यह जाने लगा था कि कुछ परिवर्तन आएँगे, कुछ नैतिकता की दुहाइयाँ देंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। देश भर में कांग्रेस समेत क्षेत्रीय पार्टियों की बुरी हालत के बाद इस्तीफे का दौर शुरू हो गया। पहले असम के मुख्यमंत्री तरुण गोगोई और फिर उसके बाद बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस्तीफा देकर यह जताने की कोशिश की कि वह जनादेश का सम्मान करते हैं, लेकिन सब इन सब के बीच महाराष्ट्र की राजनीति इन तमाम घटनाक्रमों से अनजान बनी रही। लोग चाहते थे कि पृथ्वीराज चव्हाण इस्तीफा दें। कौन थे, कौन लोग चाहते थे, ये अभी पूरी तरह से स्पष्ट इसलिए नहीं क्योंकि विपक्षी दलों का ये मानना था कि नैतिकता के आधार पर उन्होंने इस्तीफा दे देना चाहिए। इससे पहले भी लोगों की ख्वाहिश इस तरह की थी कि मिस्टर क्लीन पूरी तरह से क्लीन स्वीप करने का मौका उन्होंने दिया। लाज बचाए रखी अशोक चव्हाण और राजीव सातव ने महाराष्ट्र में मात्र दो सीटें कांग्रेस को मिली। किस तरह से मिली ये अपने आप में है। इसी इन्हीं सब माथापच्चियों को लेकर एमपीसीसी में हमारे साथ इस विषय पर बात करने के लिए दो महत्वपूर्ण मेहमान हमारे साथ हैं। हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार राजू वेर्णेकर जी हैं, जिनकी महाराष्ट्र में बड़ी दखल है महाराष्ट्र की राजनीति में। आपका बहुत बहुत स्वागत है। साथ ही वरिष्ठ पत्रकार, नेता, सामाजिक कार्यकर्ता हमारे साथ अभिजीत राणे साहब भी हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है अभिजीत जी। कई बातों पर हम चर्चा आप दोनों से करें, लेकिन इससे पहले आ, हमारी कोशिश होगी हम चलते हैं जहां आज महाराष्ट्र कांग्रेस ने अपनी भूमिका तय करने के लिए अपने तमाम बड़े नेताओं की उपस्थिति में एक मीटिंग की। क्या निकल कर आया इसके लिए हम चलते हैं अपने संवाददाता रवि शर्मा के पास, जिनके पास इस विषय पर लेटेस्ट अपडेट होगा। रवि रवि रवि, क्या स्थिति रही आज?
जी जी।
तमाम बड़े नेता महाराष्ट्र की कांग्रेस के एक जगह इकट्ठा हुए। इस पूरे प्रकरण के बाद जिस तरह की सुनामी कहते हैं कि मोदी के नाम की सुनामी आई और कांग्रेस, राष्ट्रवादी कांग्रेस के पूरे नेताओं को अपने साथ बहा ले गई, ऐसी स्थिति में आज की बैठक बहुत ही महत्वपूर्ण थी। क्या तय हुआ वहां?
देखिए, बात की जाए यदि आज की यदि बैठक की बात की जाए, एमपीसीसी की बैठक थी, जितना वातावरण बाहर गर्म था उतना ही वातावरण आज कमेटी के दौरान जब बैठक ली जा रही थी तो गर्म नजर आया। तिलक भवन पूरी तरह से राजनीति से गर्म नजर आया। यदि बात की जाए शुरू से लेकर अंत तक के नेताओं की, तो चांदुरकर जी के आने के पश्चात माणिकराव ठाकरे, तमाम जो बड़े जो नेता थे, कार्यकर्ता से लेकर सर चिटनिस तक के पोस्ट के लोग आए। बाद में और सबसे अंत में आए मुख्यमंत्री पृथ्वीराज चौहान। उनके आने के पश्चात से जब बैठक पूरी तरह से शुरू हुई तो यह संभावना जताई जा रही थी। तमाम मीडिया कर्मी और जो लोग कार्यकर्ता मौजूद थे वो यह जानना चाहते थे कि आज के बैठक में निकलकर सामने क्या आता है। मोदी की एक लहर आती है और उस लहर में महाराष्ट्र में पूरी तरह से सफाई लगभग निकलकर सामने आ जाती है। दो सांसद लगभग जीत कर आते हैं। और यदि बात की जाए आज इस बैठक की, तो बैठक में यह अनुमान लगाया जा रहा था कि इस कांग्रेस का जो पतन हुआ है, जो परकच्चे उड़े हैं, इसका जवाबदारी आखिर कौन लेता है। नीतीश कुमार ने बिहार में इसकी जवाबदारी लेते हुए इस्तीफा देने तक की बात निकलकर सामने आ जाती है। लेकिन क्या महाराष्ट्र में उसी तर्ज पर पृथ्वीराज चौहान इस्तीफा देंगे या नहीं, यह मुद्दा सबसे अहम मुद्दा निकलकर सामने आया। जब मीटिंग शुरू हुई, मीटिंग होने के पश्चात पूरी तरह से जो बात सब लोग ने निकलकर सामने रखी, लेकिन इन सभी लोगों की, जो तमाम नेताओं की प्रतिक्रियाओं के दौरान एक बात तो निकलकर सामने आई कि सभी का जो मन था कहीं ना कहीं पृथ्वीराज चौहान को अभी भी अपने पद पर बरकरार रखना था। विधानसभा चुनाव को लेकर पृथ्वीराज चौहान का उनके नेतृत्व में जो जो विधानसभा चुनाव है वो लड़ा जाना जरूरी था। इसलिए शायद तमाम जितने भी जो पदाधिकारी हैं वह कहीं ना कहीं पृथ्वीराज चौहान जी का समर्थन करते हुए यहाँ पर नजर आए।
यानी कुल मिलाकर स्थिति ये थी इस, जी स्थिति ये थी कि नेताओं ने तेरी भी चुप मेरी भी चुप, ना मैं तुम पर आरोप लगाऊँ ना तुम मुझ पर आरोप लगाओ।
बैठक खत्म होने के पश्चात माणिकराव ठाकरे प्रेस को
इससे पहले संगठन और सरकार के बीच की दूरियाँ हमने देखी, हमने महसूस की, लेकिन फिलहाल कोई भी जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। क्यों रवि जी?
जी देखिए सर, जी जी यदि बात की जाए जिम्मेदारियों की तो एक जिम्मेदारी यहाँ पर तो निकलकर सामने आई है कि ना ही आपकी चित ना ही हमारी चित, इस तरह की बात भी निकलकर सामने आई। एक पोस्टर लगा हुआ था जहाँ पर तमाम नेता संबोधित कर रहे थे और उस पोस्टर में ध्यान देने वाली बात यह है क्योंकि मौजूदा राजनीति पोस्टरबाजी से ही चलती है और उस पोस्टर में महज पोस्टर था यूपी अध्यक्ष सोनिया गांधी का और उपाध्यक्ष राहुल गांधी जी का। चुनाव के हार फैसले निकलने के पश्चात, हार जाने के पश्चात यदि कहा जाए तो दोनों ही नेताओं ने अपनी अपनी जिम्मेदारी स्वीकारी थी। लेकिन चूँकि महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी की बैठक थी और इसके पहले जब भी बैठकें हुआ करती थी तो कम से कम मुख्यमंत्री के साथ साथ एमपीसीसी अध्यक्ष माणिकराव ठाकरे का भी उसमें चित्र हुआ करता था। लेकिन इस बार मानो ऐसा प्रतीत हुआ कि सारी जिम्मेदारियाँ उन पर ही पूरी तरह से सौंपती हुई यहाँ पर नजर आई गई है। शायद इसीलिए दोनों का ही चित्र लगाया था। एमपीसीसी के किसी भी बड़े नेता का चित्र यहाँ पर नहीं था। तो जिम्मेदारी आखिर कौन उठाएगा?
यानी यानी या, यानी जी यानी यह तय हुआ अघोषित रूप से कि जब राष्ट्रीय अध्यक्ष और उपाध्यक्ष ने जिम्मेदारी ले ली है तो पूरे देश में और किसी को अपने प्रदेश के हार की जिम्मेदारी लेने की जरूरत नहीं है।
महाराष्ट्र में कहीं ना कहीं जो
मोटा मोटी कांग्रेस के नेताओं ने यह तय रखा है। नैतिकता की हम बात कर रहे थे, नैतिकता के पेज की बात कर रहे थे, यह समझ में आया कि नैतिकता के मायने अब बदल गए हैं। इसी विषय पर हम बात करेंगे अपने अतिथियों से। रवि, इस अपडेट के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप नजर बनाकर रखें इस पूरे प्रकरण पर, हम जरूर आपसे फिर दोबारा संपर्क करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आ, ये थे रवि शर्मा। राजू जी, शुरुआत आपसे करते हैं। वर्षों से आप महाराष्ट्र की राजनीति को देख रहे हैं, देश की राजनीति को देख रहे हैं। कभी एक छोटा सा एक्सीडेंट रेलवे का हो जाया करता था तो जिम्मेदारी लेते हुए रेलवे मिनिस्टर इस्तीफा दे दिया करते थे। कहीं दंगे हो जाया करते थे तो देश का गृह मंत्री इस्तीफा देने के लिए पेशकश कर देता था। कहीं कुछ इस तरह की घटनाएँ हो जाती थी जो जिसके मंत्रालय से संबंधित होती थी और कटघरे में वो संबंधित मंत्रालय आता था, उस मंत्रालय का मंत्री इस्तीफा देकर अपनी नैतिक जिम्मेदारियों को समझता था और इस्तीफा देकर कुछ न कुछ थोड़ी सी उस जो भी माहौल बना होता था उसको कम करने की कोशिश करता था। नीतीश का इस्तीफा राजनीति से प्रेरित है या नैतिकता के के दायरे में आता है, ये एक अलग प्रश्न हो सकता है, क्योंकि वर्तमान की राजनीति कुछ इस तरह की गड़बड़ हो गई है कि कौन नैतिक है कौन अनैतिक कह पाना मुश्किल है। महाराष्ट्र की राजनीति में आप क्या देखते हैं, क्या नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए कांग्रेस की इतनी बुरी हार के बाद संगठन या सरकार के वरिष्ठ जनों को इस्तीफा देना चाहिए था या बने रहना चाहिए आगामी विधानसभा चुनाव तक?
सलमान जी, बात ऐसी है कि ये जो आपने ही शुरू में कहा कि एक ज़माना था कि कोई अपघात होता था, एक्सीडेंट होता था तो रेल मंत्री इस्तीफा देता था, कहीं कोई कोई घटना घटती थी तो इस्तीफा, ये दौर कभी का खत्म हो चुका है। आज मेरी कुर्सी है, जब तक मुझे यहाँ से हटाएगा नहीं मैं नहीं हटूँगा, ये समीकरण बन गया है। तो इस माहौल को देखते हुए पृथ्वीराज चौहान ने इस्तीफा देना चाहिए या नहीं, ये तो उनके पार्टी के वर्कर ही बता सकते हैं, क्योंकि ये ये ऐसा दौर रहा ही नहीं। अगर बात रही नीतीश कुमार की, नीतीश कुमार बिहार और महाराष्ट्र में काफ़ी फ़र्क है। जैसे ही नरेंद्र मोदी का नाम प्राइम मिनिस्टर के लिए उभरा तो सबसे पहले उसका विरोध करने वाले नीतीश कुमार जी थे, उन्होंने विरोध किया, फिर वहाँ से बीजेपी के साथ उनका गठबंधन था वो छूट गया। शायद अब जब से उनका पूरा ही पूरी तरह से सफाया हो गया है लोकसभा चुनाव में, इसलिए नीतीश कुमार जी ने इस्तीफा दिया है। वैसे अगर पृथ्वीराज दे, जैसे कि पूरी तरह सिर्फ दो सीटें 48 में से, यानी पूरे असेंबली की दो से मल्टीप्लाई करें तो 12 सीटें दो सौ टू एटी एट में से, तो उनको देना तो नैतिकता को अगर हम आधार रहे तो पृथ्वीराज जी को इस्तीफा देना चाहिए।
नैतिकता के आधार पर अगर कहा जाए तो अब तक कोई पेशकश भी नहीं हुई है और किसी के चेहरे पर शिकन नहीं है, चूंकि अपना पुत्र हारा, इसलिए शायद नारायण राणे ने इस मामले में थोड़ा सा पहल करके एक आ, अपनी तरफ से एक प्रस्ताव तो रख दिया, इस्तीफा देकर उन्होंने ये जताने की कोशिश की कि वो उनकी नैतिक हार थी। अभिजीत जी, आपने तमाम कांग्रेस और नेशनलिस्ट कांग्रेस के तमाम नेताओं को बहुत ही करीब से देखा है, आ, उनके कार्यशैली को भी आप देख रहे हैं। कोई मिस्टर क्लीन बना हुआ है, कोई अपने आप को आ, इस प्रदेश का सर्वे सर्वा मानने का प्रयास करता है। दोनों दल के ऐसे नेताओं की फौज के बीच क्या महाराष्ट्र की जनता किसी से भी इतनी सी भी नैतिकता की अपेक्षा कर सकती है?
मैं समझता हूँ निश्चित तौर पर जो जनता अपेक्षा कर रही है या जन, जनता ने जो अपेक्षा किया था वो चुनाव में हमने सबने आपने हमने देखा है। आज पूरी तरीके से हम सिर्फ महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में 48 सीट्स में 46 सीट्स भारतीय जनता पार्टी और एनडीए को दी गई है। तो मैं समझता हूँ कि एक लहर है जो पूरी तरीके से सत्ताधारी पार्टी के खिलाफ है। अब आई नैतिकता की बात, तो मैं समझता हूँ पृथ्वीराज चव्हाण कोई इकलौता आदमी नहीं है जो पूरी तरीके से ये चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। कांग्रेस एक पार्टी है, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी स्टेट की हम कह सकते हैं, और ऐसी पार्टी को जनता ने अपने वोट के माध्यम से पूरी तरीके से सुला दिया है। और अभी जब महाराष्ट्र में उनकी सरकार है, और ये अकेली की कांग्रेस की सरकार नहीं है, ये मिलीजुली सरकार है, कांग्रेस एनसीपी की सरकार है। आज चुनाव, विधानसभा चुनाव अगले चार महीने पाँच महीने पे आए हुए हैं, और ऐसे समय पर ये पार्टी राजीनामा मांग रही है या देना ये पार्टी के लिए कितनी कितना हानिकारक हो सकता है। इसके पहले के जो इतिहास अगर आपने देखे तो जहाँ पर चुनाव के पहले छः सात महीने पहले जो रेजिग्नेशंस दिए गए हैं वहाँ पर कहा भी पार्टी सक्सेसफुल रही नहीं है।
जी, इस्तीफा देने से परिस्थितियाँ बदल सकती थी, शायद आप ये कहना चाहते हैं कि नतीजे उतने अच्छे नहीं आते, लेकिन नैतिकता की मांग के आगे अगर आप इस्तीफा देते भी तो क्या जरूरी था कि आला कम, आला कमान उसे एक्सेप्ट ही कर लेता। लेकिन एक आ, हार की जिम्मेदारी, चूंकि मुख्यमंत्री हैं आप, प्रदेश के अध्यक्ष हैं आप, मुंबई प्रदेश के अध्यक्ष हैं आप, यानी की पोस्ट पर बैठे हुए लोगों की इतनी तो नैतिकता बनती थी कि इस्तीफे की पेशकश जैसी चीज तो कर सकते थे, जिसे राजनीति में एक पत्ता कहा जाता कि भाई हमने अपने पत्ते चल दिए, सारा कुछ आला कमान पर निर्भर करता है।
मैं समझता हूँ कांग्रेस में क्लीन इमेज जो नेता है वो पृथ्वीराज चव्हाण के सिवा अभी कोई क्लीन इमेज महाराष्ट्र में बचा नहीं है। और ऑप्शन क्या, ठीक है हाईकमांड उसे मंजूर करे नहीं करे, मगर मुझे मुझे लगता है गए अढ़ाई साल का जो उनका परफॉर्मेंस है स्लो ज़रूर रहा है, but he has done constructive work. Congress अपने आप में जो डिलीवरी कर रही है वो लोगों तक पहुंच नहीं पाई। मैं समझता हूँ जिस प्रकार से आ, नहीं, मैं मैं सिर्फ महाराष्ट्र का बात कर रहा हूँ।
यही हाल पूरे देश का रहा, न सिर्फ महाराष्ट्र बल्कि देश का रहा कि यही हाल रहा शायद कमोबेश देश भर में कि जो भी उन्होंने डिलीवर किया जनता तक पहुंचा नहीं पाए।
निश्चित तौर पर किधर ना किधर पब्लिसिटी के माध्यम से लोगों तक जो जिस प्रकार से जो पॉलिसीज़ इंट्रोड्यूस की गई, आज आरटीआई, जिस आरटीआई के वजह से कांग्रेस ने अपनी कब्र खुद खुदवाई है, उस उस वो कायदा लाने के बाद में जिस प्रकार से जो रिजल्ट्स उनको मिलने चाहिए वो मिले नहीं। आज अरविंद केजरीवाल जैसे आप आदमी, आप पार्टी के प्रेसिडेंट जिस प्रकार से छोटी सी बात का प्रोपेगेंडा करते हैं, वैसे कांग्रेस उस प्रकार से अपने आप के परफॉर्मेंस का पब्लिसिटी कर नहीं पाई पाई ऐसे मुझे लगता है।
जी, पब्लिसिटी कर नहीं पाई। पब्लिसिटी करना राजू जी, अपने कार्यों की पब्लिसिटी करना चुनाव में अपनी पूरी तरह से, हालाँकि सीधे सीधे ये लोकसभा के चुनाव थे, केंद्रीय नेताओं की और उन सांसदों की अपनी अपनी कार्यशैली पर मतदान हुआ, लेकिन राज्य के मुख्यमंत्री और प्रदेश अध्यक्ष और मुंबई के प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते क्या एक सामूहिक ज़िम्मेदारी नहीं बनती थी कि कोई ठोस नतीजा लेते या सरसरी तौर पर इस पूरे वेव को खारिज कर दिया, क्योंकि बचा तो कोई नहीं, कौन किस पर आरोप लगाए? क्यों राजू जी?
सलमान जी, बात सही है कि नैतिकता से उन्होंने इस्तीफा देना चाहिए या नहीं, जैसे मगर हमारे सहयोगी ने भी कहा, वैसे तो कुछ चार महीने अभी बचते हैं और टेक्निकली उन्होंने इस्तीफा दे के भी कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि चार महीने में, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता, तो वैसे होता तो असेंबली का विसर्जन करके दो, दो, दोनों चुनाव एक ही साथ लेते, तो गिने चुने चार महीने। हाँ, जैसे आपने ही कहा कि वो नाम मात्र दे सकते कि चलो मैंने तो हाई कमान को, हाई कमान उसे एक्सेप्ट करे या नहीं करे, उतना वो कर सकते थे, मगर करे तो भी क्या, ये चार महीने में वैसे मुझे नहीं लगता कि इतनी।
अब इस तरह की अपेक्षा करना भी बेमाने हो गया है राजनेताओं के स्तर में। ऐसा देखा जाए तो कई राज्यों से कांग्रेस का सुपड़ा साफ हुआ है, कहीं खाता तक नहीं खुला है। अभिजीत जी, फिर पृथ्वीराज चौहान ही क्यों निशाने पर? अन्य लोग भी हो सकते थे, लेकिन ऐसी आवाज कम प्रदेशों से उठी है।
मैं समझता हूँ निश्चित तौर पर एक क्लीन इमेज और महाराष्ट्र के जो नेताएँ हैं, नेताओं के ऊपर हुए हुए आरोप और ये सभी चीज़ों को स्लो डाउन करने का काम करने का काम पृथ्वीराज चौहान ने किया। उनको महाराष्ट्र में भेजने का कारण ही ये था कि जिस प्रकार से महाराष्ट्र में जो एक करप्ट ट्रेड प्रैक्टिस चल रही थी, वो ट्रेड प्रैक्टिस को स्लो डाउन करना था। और मैं समझता हूँ बहुत सक्सेसफुली उन्होंने ये सब चीज़ों को बहुत अच्छी से लगाम लगाया। कांग्रेस में पहले से ही इंटरनल पॉलिटिक्स बहुत तेज़ी से चल रहा था। आज जो हमने एक एपिसोड देखा कि आज नारायण राणे जी ने अपना रेजिग्नेशन दिया, नितिन राउत ने रेजिग्नेशन दिया, पार्टी के इंटरनल और बहुत से नेताओं ने कुछ उल्टी सुल्टी मीडिया में बातें लाए। मैं समझता हूँ माणिकराव ठाकरे जी जो प्रदेश के अध्यक्ष है, उनकी एक नैतिक जवाबदारी होती है कि उन्होंने ये सभी विषयों को के ऊपर एक कॉल आउट लेना था। आज कांग्रेस ने एक जॉइंट बैठक ली, उस बैठक में उन्होंने निर्णय लिया है कि सोनिया गांधी ने जो हार एक्सेप्ट की है उसके ऊपर हम सभी लोगों ने आज अभ्यास करना चाहिए, चर्चा होनी चाहिए और आगे की रणनीति हमें तय करनी है। हम AICC all India Congress committee का पूरी तरीके से सम्मान करते हैं, उनके इंस्ट्रक्शंस पे आगे भी हम कम काम करते रहेंगे। So so see the message what's they want to give that till today and इसके आगे भी हम यूनाइटेड है, हम सभी
अभी अभी एकता दिखाना ज्यादा जरूरी था कि हम सब एक हैं और केंद्रीय नेतृत्व के मार्गदर्शन में काम करने को तैयार हैं।
यस यस।
शायद ये अभी संदेश देना चाह रहे हैं, क्योंकि भीतर तक आघात लगा है उस संगठन को जिसने वर्षों से इस देश पर राज किया हो, जिसने कई आंधियां झेली हो। वो इमरजेंसी की आंधी भी झेली है, वो बोफोर्स दलाली के बाद भी वो हाशिए पर गई है, वो राम जन्मभूमि आंदोलन में भी कहीं ना कहीं निशाना बनी है। उस पार्टी पर इससे बड़ा आघात इससे पहले कभी नहीं लगा था। राजू जी, क्या ऐसी परिस्थितियों में आपको लग रहा है कि कांग्रेस और एनसीपी के नेता इससे, इन पूरे प्रकरण से, इस तरह के आंधी और सुनामी के नाम से कुछ सीख लेते हुए आगामी दिनों में कुछ बेहतर प्रदर्शन करने की उम्मीद करेंगे, या मोदी फैक्टर तब तक प्रभावी रहेगा जब तक कि महाराष्ट्र के चुनाव खत्म नहीं हो जाते?
देखिए सलमान जी, ये मोदी फैक्टर है, ये तो पूरा पूरा प्रभावित रहेगा, ना केवल छः महीना, कम से कम एक साल तक। क्योंकि
यानी इस बीच में अगर चुनाव होते हैं तो घाटे का सौदा होगा वर्तमान सरकार के लिए, यूपीए की यहाँ के लिए, महाराष्ट्र की।
अगर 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 तुरंत चुनाव होते हैं, मान लो ये चार महीने में भी होते हैं, ये सौदा पूरी तरह से ये कांग्रेस एनसीपी के लिए घाटे का सौदा है।
जी,
क्योंकि जैसे कि ये बयालीस सीटें हैं, हम अगर वैसे असेंबली की दो सौ बावन सीटों में ये लोग मान लो जीत गए हैं, शिवसेना और बीजेपी, और ये असर पूरी तरह ही है। और ये चार या पाँच महीने में कांग्रेस और एनसीपी ऐसा क्या कर पाएंगे कि ये लोगों को प्रभावित कर पाएंगे? अगर अगर थोड़ी इतिहास की हम बात करें, अभी अभी हमने इस्तीफे की बात की, जब सिंचाई का इतना बड़ा घोटाला उभर कर आया, भ्रष्टाचार उभर कर आया, अजित पवार जी ने नाम के लिए इस्तीफा दे दिया, बाद में वो वापस आए और ये सब जनता ने देखा है। तो ये मोदी फैक्टर है, चार छः महीने तक जरूर रहेगा, असेंबली तक रहेगा ही रहेगा।
ये दोनों दोनों चीजों में अभिजीत जी, मोदी फैक्टर और सरकार के खिलाफ पड़ने वाले मत, ये दोनों फैक्टर काम कर गए और शायद नतीजा इसलिए कुछ अलग ही देखने को मिला। आगामी दिनों में आपको लग रहा है कि कांग्रेस और एनसीपी के बीच की नजदीकियाँ और इन दोनों का गठबंधन आने वाले दिनों में उस लोकप्रियता को या अपने सरकार के खिलाफ पड़ने वाले मतों को कुछ हद तक रोक पाएगा? क्योंकि जिस छोटे से मुंबई शहर की बात करें तो शायद मुंबा देवी या उसके अलावा एकाध कोई एमएलए की सीट है जहाँ पर लीड कर पाए हैं। मुंबा देवी के अलावा कोई ऐसी सीट नहीं है जहाँ पर कांग्रेस ने लीड ली हो। तमाम जगहों पर वो पीछे रहे हैं सेना बीजेपी से। तो ऐसे में क्या यही ट्रेंड बना रहेगा आगामी दिनों में?
मैं समझता हूँ लोकसभा इलेक्शंस के मद्देनज़र हम समझते हैं जब सर्वसामान्य मतदार जो है वो प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट के ऊपर ज़्यादा फोकस्ड होता है, पर विधानसभा इलेक्शंस में जो लोकल हमारे एरिया का जो सर्वसामान्य कार्यकर्ता हो, जो हमारे से खूबी हमारे से हमारे रीच में हो, हमारे डे टू डे एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट होता हो, हमारे काम करता हो, ऐसे कार्यकर्ताओं को लोग वोट देते हैं। मैं समझता हूँ निश्चित तौर पर मोदी जी का एक जो वातावरण है वो रहेगा, मगर जो आप आपने क्षेत्र में जिन्होंने अच्छा काम किया है वहाँ पर लोग आज समझदार है। आज जो वोटिंग हुई है बहुत समझदारी से हुई है मैं समझता हूँ, और निश्चित तौर पर उसका इफेक्ट जो अभी परफॉर्म किया है मो, मोदी जी ने या मोदी जी के टीम ने, वो विधानसभा में रिपीट होगा, इसके ऊपर एक डाउट है।
तो अगर ये समझदारी इस तरह की जिस समझदारी की आप तारीफ कर रहे हैं, अगर यही समझदारी विधानसभा के चुनाव में मतदाता दिखाते हैं तब तो नतीजे कुछ अलग ही आ सकते हैं।
मैं समझता हूँ ऐसा है कि आज महाराष्ट्र में लीडिंग पार्टी कांग्रेस है और निश्चित तौर पर महाराष्ट्र में एनसीपी कांग्रेस की मैक्सिमम एमएलएज हम देखते हैं, और जो करप्ट एमएलएज है जिनके ऊपर दोष है, मैं उनकी उनकी बारे उनके बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, मगर जो यंग है, जो डायनामिक है, जो लोगों के लिए आज परफॉर्म कर रहे हैं, निश्चित तौर पर उनकी भी बड़ी संख्या है और निश्चित तौर पर वो जो रिजल्ट भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना ने आज के चुनाव में जो हासिल किया है, निश्चित तौर पर आगे भी वो ट्रेंड रहेगा। मगर जिस प्रकार से उन्होंने सक्सेस लिया है, वो आगे वो लेवल पर सक्सेस को ब्रेक कांग्रेस आज के मीटिंग में तय कर चुकी है। तो मैं समझता हूँ कि स्लो डाउन प्रोसेस और कांग्रेस बहुत परिश्रम करेंगी, क्योंकि आखिर में सत्ता किसको नहीं चाहिए।
जी।
और सत
यानी सत्ता सत्ता के लिए कुछ बेहतरी करने की कोशिश करेगी और आने वाले दिनों में अगर इस तरह की भूमिका बनती है, कांग्रेस और एनसीपी कुछ बेहतर करने की कोशिश करती है, तो केंद्र द्वारा भी उसी तरीके के बेहतर काम करने की कोशिश हो सकती है।
निश्चित।
चलिए राजू जी, चूंकि समय अभाव के कारण हम बहुत सारी बातें नहीं कर पा रहे, नैतिकता की बातों पर हम जा रहे थे। नैतिकता कुल बात ये समझ में आई कि अब आज के वर्तमान नेताओं से लाख उन पर ईमानदारी के और क्लीनलीनेस के तमके लगते हों, उसके बावजूद नैतिकता सचमुच में इतिहास का उदाहरण बनकर रह गई है। अब नेताओं से नैतिकता की अपेक्षा करना मूर्खों का काम माना जाएगा। फिलहाल फिलहाल के लिए आज आप दोनों आए, हमारे साथ चर्चा में हिस्सा लिया। बहुत सारी बातें ऐसी जो आज के नेताओं से अपेक्षा की जाती है, हो नहीं पाती, उस पर चर्चा की। हो तो ज़्यादा बेहतर है। आने वाले बेहतर कल की उम्मीद लिए हुए हम फिलहाल इस कार्यक्रम में यहीं विश्राम लेते हैं। अपने सभी साथियों की तरफ से आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया और इसके बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। MUDDE KI BAAT में देखते रहिए LEMON NEWS।